हमारे आसपास अक्सर दो प्रकार के लोग पाए जाते हैं, एक जो बहुत ज्यादा नेगेटिव टाइप के होते हैं और एक जो बहुत ज्यादा पॉजिटिव टाइप के होते हैं। मैंने इस पे थोड़ा सा अध्ययन किया और रियलाइज किया कि एक्चुअली इसका लेना देना उनके mindset के साथ होता है। कुछ लोगों का mindset बहुत ही कंस्ट्रक्टिव होता है, वो हमेशा अच्छी चीजें सोचते हैं, हम हमेशा एक दूसरे की हेल्प करते हैं और हमेशा कुछ ना कुछ क्रिएट करते रहते हैं। जबकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका mindset हमेशा नेगेटिव होता है, वो हमेशा गलतियां निकालते हैं, हमेशा सामने वाले को डीमोटिवेट करते हैं और न खुद कुछ करते हैं ना आपको कुछ करने देते हैं। नमस्ते, मेरा नाम sandeep bhansali है। मैं Digital Marketing सिखाता हूं हिंदी में और समझाता हूं कि कैसे Digital Marketing को सीखकर, अपना कर आप अपनी जिंदगी में पैसे कमाने के नए-नए सोर्सेस क्रिएट कर सकते हैं। मैं जानता हूं कि आप इस सेकंड सोच रहे हैं कि Digital Marketing और mindset इसका क्या लेना देना है। एक्चुअली इन दोनों चीजों का बहुत स्ट्रेट कनेक्शन है। Digital Marketing एक नॉलेज है, इंफॉर्मेशन है, लेकिन ये नॉलेज और इंफॉर्मेशन आपके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन ला सकता है अगर आप अपने mindset को सही कर लें। आइए इस Video में मैं आपको दो प्रकार के mindsets से मिलाना चाहता हूं। एक mindset होता है जिसे हम कहते हैं Fixed Mindset और दूसरे प्रकार का mindset जिसे हम कहते हैं growth वाला mindset. आइए देखते हैं ये दोनों प्रकार के mindset किस तरह अलग-अलग होते हैं। मैं आपको इन दोनों प्रकार के mindset से मिला रहा हूं, फिक्स्ड और growth. इनके पैरामीटर्स क्या-क्या हैं आइए समझते हैं। जो Fixed Mindset वाले लोग होते हैं, जब उनकी जिंदगी में कोई प्रॉब्लम आता है तो वो हमेशा डर जाते हैं, वो अपने प्रॉब्लम्स को अवॉइड करते हैं कि कहीं मैं हार ना जाऊं, कहीं मैं गिर ना जाऊं, कहीं लोग मुझ पर हंसे ना। ये Fixed Mindset वाले लोगों के बारे में बात कर रहा हूं। इसी जगह अगर आपका mindset growth वाला है और अगर आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आ जाए तो आप हमेशा सोचते हैं कि ये एक अपॉर्चुनिटी है जहां पर आप कुछ नया सीख सकते हैं, अपनी जिंदगी में कोई अच्छा सा चेंज ला सकते हैं। Fixed Mindset वाले लोगों का बिलीफ होता है कि इंटेलिजेंस और टैलेंट ये इनबॉर्न होता है। जो Fixed Mindset वाले लोग होते हैं वो हमेशा ये सोचते हैं कि या तो मैं टैलेंटेड हूं या तो नहीं हूं। कुछ लोग या तो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं या तो डफर होते हैं, उन्हें कुछ नहीं आता। इस प्रकार की एक्सट्रीम mindset वालों को हम Fixed Mindset के लोग कहते हैं।
इसी जगह जिनका growth वाला mindset होता है, उनका बिलीफ सिस्टम होता है कि इंटेलिजेंस और टैलेंट ये अक्वायर हो सकता है। मैंने Digital Marketing सीखना शुरू किया दो साल पहले, उससे पहले मैंने कभी कंप्यूटर चलाना नहीं सीखा। जब मैं टेंथ स्टैंडर्ड में था तब फर्स्ट टाइम हमें कंप्यूटर दिखाया गया था, 1994-95 की शायद बात है। तब जो डॉस, लोटस, वर्ड स्टार नाम की चीजें हमें सिखाई गई थी वो आज कहां है मुझे पता तक नहीं है। उस टेंथ स्टैंडर्ड के बाद से लेकर अभी 2020 तक मैंने कभी कंप्यूटर नहीं सीखा। लेकिन जब मैंने डिसाइड कर लिया कि मुझे Digital Marketing सीखना है, तो ये जो नॉलेज है, ये जो ज्ञान है, ये जो इंटेलिजेंस है, ये जो टैलेंट है, ये मैंने अक्वायर किया। It shows, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं बहुत growth mindset वाला आदमी हूं, लेकिन मैं बता रहा हूं कि डिफरेंस कैसे है। जिनका mindset growth का होता है वो नई चीजें सीख सकते हैं। ऐसे कोई मानना नहीं होता कि मैं कभी जिंदगी में कुछ सीख ही नहीं सकता। ओके, तो जो growth mindset वाले होते हैं उनका बिलीफ होता है कि नई चीजें सीखी जा सकती हैं। Fixed Mindset वाले लोग growth के बारे में हमेशा लिमिटेड सोचते हैं। बस मैं इतना सा कर लूं, मैं इस ओहदे पे पहुंच जाऊं, मैं इतना पैसा कमा लूं तो काफी है। ये वाली जो mindset होती है ये फिक्स्ड वाली लोगों की होती है। इसी जगह जो growth mindset वाले होते हैं वो हमेशा सोचते हैं कि हम अनलिमिटेड बढ़ सकते हैं। वो अपने लिए छोटे-छोटे गोल सेट करते हैं। मुझे तीन महीने तक इतना पैसा कमाना है, फिर छह महीने में मैं यहां पहुंचना चाहता हूं, फिर मैं एक साल में यहां पहुंचना चाहता हूं। और एक साल के बाद जब वो उस मुकाम पे पहुंच जाते हैं तो जर्नी खत्म नहीं होती, growth खत्म नहीं होती। उसके बाद अगला गोल आता है और अगला गोल आता है। और इस तरह जब हम ग्रो करते रहते हैं तो हमारी growth जो है वो ऑटोमेटिकली अनलिमिटेड हो जाती है। Fixed Mindset के लोग हमेशा फीडबैक को अवॉइड करते हैं। अगर आप उन्हें उनकी बेहतरी के लिए कोई भी सुझाव दोगे तो उन्हें बुरा लगता है। वो पर्सनली ले लेते हैं चीजें और फिर अपने ही दिमाग में ये सोच लेते हैं कि जो भी ये फीडबैक दे रहा है वो अच्छा आदमी नहीं है, वो मुझ पे जलता है, इसे प्रॉब्लम है, मैं अलग हूं वो अलग है। इस तरह की रीजनिंग आपके अंदर शुरू हो जाती है। इसी जगह अगर आपका growth वाला mindset है तो आप फीडबैक के लिए तत्पर रहते हो। आप जो भी काम करते हो वो लोगों के साथ शेयर करते हो कि देखो मुझे बताओ इसको और बेटर कैसे कर सकता हूं। और जब सामने वाला आपको कोई सुझाव देता है तो आप उसके इंटेंशन पर क्वेश्चन नहीं लगाते कि इसने मुझे ये क्यों कहा।
आपका ध्यान होता है कि इसने क्या कहा और वो कितना सही है और मुझे किस तरह से अपने आप को इंप्रूव करना है। Fixed Mindset वाले जो लोग होते हैं उनका जो एटीट्यूड होता है वो हमेशा हार्ड वर्क से दूर भागते हैं, वो हमेशा कठिन काम से दूरी बनाए रखते हैं। जहाँ कहीं उन्हें पता चल जाता है कि इससे मेरा कंफर्ट जोन हिलने वाला है या मुझे आउट ऑफ द वे जाकर कुछ काम करना पड़ेगा, तो वो उस तरफ जाते ही नहीं। अगर कुछ करना शुरू किया और कोई छोटा सा प्रॉब्लम भी आ जाए तो उसी समय क्विट कर देते हैं, हार मान लेते हैं। यह है Fixed Mindset वाले लोग। इसी जगह अगर आपका mindset growth वाला है तो आपका एटीट्यूड हो जाता है कि आपको आपका काम अच्छा लगने लगता है, आपको मजा आता है अपना काम करने में, आप कभी थकते नहीं, कभी रुकते नहीं, कभी शर्माते नहीं। अपना काम करते करते आप बहुत सारी नई नई चीजें सीखते हैं और ये आपको मजा देता है। ये होता है growth वाला mindset. अब सबसे जरूरी सवाल जो आप सब सोच रहे हैं कि सर Fixed Mindset और growth वाला mindset ये हर किसी में कुछ कुछ प्रोपोर्शन में होता है। कभी हम फिक्स्ड वाले mindset में होते हैं, कभी कभी growth वाले में भी होते हैं। ऐसा नहीं होता कि हंड्रेड परसेंट फिक्स्ड है या हंड्रेड परसेंट growth है, लेकिन जब जब हम Fixed Mindset में अटक जाते हैं तब तब growth वाले mindset में कैसे अपने आप को कन्वर्ट करें। अपने mindset को अगर आप चेंज करना चाहते हैं Fixed Mindset से growth वाले mindset की तरफ, तो आपको ये पाँच आइडियाज देता हूं। सबसे पहले तो अपने आप को ये समझाइए कि it is okay to fail. अगर मैंने कोशिश की और अगर वो नहीं हो पाया तो इट इज ओके, दुनिया खत्म नहीं हो जाती अगर कुछ आपसे नहीं हो पाया तो। ओके, अपने आप को यह बताइए कि फेल होना ठीक है, इनफैक्ट जल्दी फेल होना चाहिए। जितना समय लगाओगे फेल होने में उतना जल्दी आपको अपनी कमियाँ नहीं पता चलेंगी। बहुत इंटेलिजेंट लोगों ने कहा है फेल फास्ट फेल फॉरवर्ड। गलती होती है तो करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनफैक्ट जल्दी करो, उसमें से सीखो और फिर अगली गलती करो। ध्यान सिर्फ यह रखना है कि एक ही गलती बार बार नहीं दोहराएँगे। गलती हो गई, कुछ गड़बड़ हो गई तो उसमें से सीखो, उस गलती को मत करो। कोई अगली गलती होती है तो ठीक है, होने दो, फिर उसमें से सीखो। अगर आप अपना mindset चेंज करना चाहते हैं तो अपने आप को यह कहिए कि it is important to try.
not to win. जब हम digital azadi में चीजें इंप्लीमेंट करते हैं तो मैं ये नहीं कहता कि आपके वीडियोस, आपके कंटेंट, आपके प्रोडक्ट्स नंबर वन लेवल पे होने चाहिए तो ही मैं आपको Digital Marketing का सर्टिफिकेट दूंगा। नहीं, मैं कहता हूं कि आप इंप्लीमेंट करो, आप ट्राई करो, क्वालिटी आप आगे चल के भी सुधार सकते हो। लेकिन अगर ट्राई ही नहीं करोगे और ये वाला फैक्टर अगर आपकी जिंदगी में फिक्स हो गया कि ट्राई नहीं करना है, तो आपको कोई नहीं बचा सकता। अगर आप अपना mindset चेंज करना चाहते हैं तो अपना ट्राइंग भी सेलिब्रेट करो। अगर आपने मेरा ये Video पूरा देख लिया तो ये आपने कोशिश की है अपने mindset को समझने की, इटसेल्फ अच्छी बात है और बड़ी बात है। कई लोग एक आध मिनट थोड़ा सा नॉलेज लेते हैं और अपने आप को कहते हैं हाँ हाँ ठीक है चल समझ में आ गया, और निकल जाते हैं। लेकिन आप कोशिश कर रहे हैं, आप ट्राई कर रहे हैं, ये अपने आप में सेलिब्रेट करने जैसा है। रिजल्ट चाहे जो भी हो और जब कभी आए तब तो हम करेंगे ही celebrate, but trying is an important factor और इसे सेलिब्रेट करना चाहिए। आपके घर में भी अगर आपके बच्चे किसी चीज के लिए कोशिश कर रहे हैं तो उसने कोशिश की, यही बात सेलिब्रेट करने जैसी है। वो जीते ना जीते, फर्स्ट आए सेकंड आए लास्ट आए, वो बात की बात है। कोशिश करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और लास्टली, अगर आप अपना mindset चेंज करना चाहते हैं तो जिन लोगों का growth वाला mindset है उन लोगों के साथ समय बिताना शुरू कीजिए। जिन लोगों का growth वाला mindset है उन लोगों के साथ समय बिताना शुरू कीजिए। ऐसा कहते हैं कि आपको देखकर, आपसे बातें करके, आपको एनालाइज करके यह अनुमान लगाया जा सकता है कि आप अपनी जिंदगी में सक्सेसफुल होंगे या नहीं। इसका अनुमान लगाने के लिए विशेषज्ञ कहते हैं कि आप अपना समय, ज्यादा से ज्यादा समय किन पांच लोगों के साथ बिताते हो, अगर वो पता चल जाए तो वो अनुमान लगा सकते हैं कि आपके जिंदगी में आगे चलकर क्या होने वाला है। अब एक कॉमन सवाल जो हर किसी के दिमाग में आता है वो ये है कि सर ये growth mindset वाले लोग हम लाए कहां से? समय बिताना, इसका मतलब ये नहीं है कि उन लोगों के पास उनके घर चले जाना, उनके साथ बैठकर गप्पे मारना या उनके साथ फिजिकली टाइम स्पेंड करना, ये उसका मतलब नहीं है।
Growth mindset वाले लोगों के साथ समय बिताना यानी उनकी बातें सुनना, उनका कंटेंट कंज्यूम करना। अगर आप Mukesh Ambani, Elon Musk, Bill Gates ऐसे सक्सेसफुल लोगों का कंटेंट अपने अंदर लोगे तो ऑटोमेटिकली ये जो कंटेंट लेने का समय है, आप कंसिडर कर सकते हो कि आप growth mindset वाले पांच लोगों के साथ अपना समय बिता रहे हो। ये उन लोगों में गिना जाएगा। इस फैक्टर को अपने अंदर समाने दीजिए। आपकी जिंदगी में आपको जो सबसे ज्यादा इफेक्टिव पांच लोग लगते हैं जिनका growth mindset है, उनकी लिस्ट बनाइए और उनका कंटेंट कंज्यूम करना शुरू कीजिए, उनके साथ समय बिताइए। जितना समय आप उनके साथ बिताओगे उतना ही आपका mindset उनकी तरह बनता जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको लगता है कि इसमें जो बातें मैंने कही हैं उनमें कुछ तथ्य है, कुछ सब्जेक्ट है, कुछ ट्रूथ है, तो ये वीडियो उन लोगों के पास भेजिए जिन लोगों का ये सब कुछ सुनकर कुछ फायदा हो सकता है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं हर हफ्ते कम से कम दो बहुत ही वैल्यू वाले वीडियोस लेके आता हूं आपके लिए। और अगर आप मुझसे Digital Marketing सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है मेरे वेबिनार की, उस लिंक पे क्लिक करके मेरे फ्री हिंदी वेबिनार के लिए रजिस्टर कीजिए। आगे की बातें मैं आपके साथ वेबिनार में करूंगा।